Kishore Kumar film industry के मल्टी टैलेंटेड पर्सनालिटी थे। गाना गाते थे, एक्टिंग करते थे, कॉमेडी करते थे और जो भी काम करते थे वो बहुत ही जबरदस्त करते थे। लेकिन एक काम kishor kumar को नहीं आता था, वो ये कि किसी अपने को, अपने खास को या अपने दोस्त को किसी काम के लिए मना कैसे किया जाए। यही कारण है कि जब भी ऐसी सिचुएशन आती थी कि उन्हें किसी दोस्त को किसी काम के लिए मना करना है तो वो उस टाइम पर बहुत ही तरीके ढूंढने लग जाते थे कि इसे मना कैसे किया जाए। ऐसा ही एक किस्सा है Kishore Da का anand फिल्म को लेकर। जी हाँ, Rajesh Khanna को लेकर जो anand फिल्म बनी थी वो पहले Kishore Da को लेकर बनाई जा रही थी। एक्चुअली gulzar साहब जब ये रोल लिख रहे थे तो Kishore Da को दिमाग में रखकर ही उन्होंने इस किरदार को लिखा था और ऋषिकेश मुखर्जी जो इस फिल्म के डायरेक्टर थे उन्होंने gulzar साहब को इंश्योर किया था कि Kishore Da तो इस फिल्म में हंड्रेड परसेंट काम करेंगे, किशोर मुझे ना बोल ही नहीं सकता है क्योंकि मेरा दोस्त है। इस तरह की बात gulzar साहब और ऋषिकेश मुखर्जी में हो गई और उसके बाद gulzar साहब ने anand के किरदार को लिखना शुरू किया। फिल्म की कास्टिंग कंप्लीट हो चुकी थी और अब टाइम था कि इस पूरी कास्टिंग का लुक टेस्ट किया जाए कि इसके कॉस्ट्यूम्स क्या होंगे, कैमरा के सामने क्या लुक होगा, उसका डिसीजन लेना था। और इसी के लिए ऋषिकेश मुखर्जी एंड gulzar साहब ने मिलकर एक मीटिंग बुलाई, सारे एक्टर्स को बुलाया गया और उनके कॉस्ट्यूम्स और उनका लुक रेडी किया गया। लेकिन जब Kishore Da इस मीटिंग के लिए पहुंचे और जिस तरीके से Kishore Da इस मीटिंग में पहुंचे वो देखकर ऋषिकेश मुखर्जी तो बहुत ही ज्यादा शॉक हो गए थे और gulzar साहब की तो हालत ही खराब हो गई थी कि Kishore Da ने ये क्या किया है, अब मेरी ये फिल्म बनेगी कैसे, इस किरदार पर मैंने इतनी मेहनत, इतना काम किया है, फिल्म की शूटिंग शुरू होनी है और Kishore Da ने ये क्या कर दिया। एक्चुअली उस दिन मीटिंग में Kishore Da पहुंचे थे अपना हेड शेव करके, उन्होंने अपना सर ही मुंडवा लिया और तो और ये हरकत करने का उनके ऊपर कोई असर भी नहीं था। वो खुशी से नाच रहे थे, गा रहे थे और ऋषिकेश मुखर्जी को चिढ़ा रहे थे कि अब बताओ मुझे कैसे लोगे फिल्म में। Kishore Da की इस हरकत ने ऋषिकेश मुखर्जी और gulzar साहब को बहुत बड़ा झटका दिया था। gulzar साहब ने इस पूरे इंसिडेंट का जिक्र अपनी बुक में किया और उन्होंने बताया कि मैंने कभी भी किसी को अपना चेहरा बिगाड़ने के लिए अपनी नाक कटाते हुए नहीं देखा। उन्होंने इस पूरे इंसिडेंट को इस कोट के साथ फिनिश किया। बाद में इस रोल के लिए कास्टिंग की गई Rajesh Khanna की। Rajesh Khanna ने सामने से ऋषिकेश मुखर्जी को कहा था कि वो इस फिल्म का हिस्सा बनना चाहते हैं और इस तरह से फिल्म anand बनी। लेकिन Kishore Da का ये जो तरीका था किसी फिल्म के लिए ना करना, ये ना सिर्फ क्रिएटिव तरीका था बल्कि काफी मजाकिया किस्सा था ये।